Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination.
Admissions open from pre-nursery to 9th.
देखिए, अजमेर में इस समय आरओबी के और जो स्टेशन रोड से एलिवेटेड रोड निकल रहा है, इन दो के बड़े प्रोजेक्ट स्मार्ट सिटी के तहत यहाँ पर चल रहे हैं। और जो वीनू गुप्ता हैं, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पीडब्ल्यूडी की और chairperson Rajasthan state road development and construction corporation limited की, इन्होंने भी एक गुणवत्ता नियंत्रण सप्ताह की शुरुआत सोमवार को की थी और उसी के तहत अब जो वीनू गुप्ता हैं एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पीडब्ल्यूडी की, इन्होंने प्रदेश के अंदर जहां पर भी इस तरीके के आरओबी के और एलिवेटेड रोड के निर्माण कार्य चल रहे हैं, वहां पर जा जाकर ये निरीक्षण कर रही हैं और उस जगह के जो निर्माणाधीन काम इस वक्त चल रहा है वहां पर गुणवत्ता की जांच कर रही हैं और गहनता से तफ्तीश कर रही हैं कि आखिरकार किस तरीके का निर्माण कार्य चल रहा है, कार्यों की प्रगति की रफ्तार क्या है, उसको लेकर निरीक्षण कर रही हैं। इसी सोमवार को जो वीनू गुप्ता है, उन्होंने वीसी के जरिए गुणवत्ता नियंत्रण सप्ताह की शुरुआत की थी और उसमें जो अतिरिक्त मुख्य सचिव हैं, क्योंकि वीनू गुप्ता, उन्होंने सप्ताह में, ये पूरा सप्ताह है, इस सप्ताह के अंदर सभी स्तर के जो विभागीय अभियंता हैं उनको विभाग के निर्माणाधीन और पूरे कार्यों का गहनता से निरीक्षण करने के निर्देश दिए थे, जिसमें आरओबी के निर्माण कार्य हैं वहां पर जाकर भी आ, उस जगह के जो निर्माण कार्य है किस तरीके से चल रहा है, किस रफ्तार से चल रहा है, उसको अभियंताओं को देखना है और उसके साथ में उसकी रिपोर्ट जो है वो वीनू गुप्ता को डायरेक्ट रिपोर्ट करनी है। 28 जून तक ये पूरा सप्ताह चलेगा, जिसमें गुणवत्ता नियंत्रण सप्ताह इसका पूरा नाम दिया गया है। और वीनू गुप्ता का ये जो निरीक्षण है ये इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि राजस्थान के डिप्टी सीएम सचिन पायलट हैं और उनके पास में पीडब्ल्यूडी विभाग है और एक नज़र से क्योंकि अजमेर से ताल्लुकात है, पूर्व सांसद हैं अजमेर से, उनका सीधा संबंध अजमेर से रहा है, अजमेर में खास दिलचस्पी सचिन पायलट की रही है और इसीलिए जब वीनू गुप्ता आज अजमेर में आई हैं और मौके पर लगातार जो निर्माण कार्य इस वक्त चल रहा है शहर को स्मार्ट बनाने के लिए, उन सभी का निरीक्षण कर रही हैं, तो इसकी सीधी रिपोर्ट जो है और जो सीधा दखल है वो डिप्टी सीएम सचिन पायलट का भी इसके अंदर रहेगा और सीधी नज़र सचिन पायलट की इसके ऊपर है। तो इसलिए भी ये जो निरीक्षण इस वक्त हो रहा है ये बहुत महत्वपूर्ण है और सबसे महत्वपूर्ण क्योंकि सप्ताह चल रहा है और इस दौरान ये देखना है कि आखिरकार किस गुणवत्ता के स्तर का जो काम है, निर्माणाधीन जो एलिवेटेड रोड है, आरओबी है, वो वाकई किस रफ्तार के साथ में और किस गुणवत्ता के साथ में यहाँ पर हो रहा है। इसके साथ ही एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पीडब्ल्यूडी वीनू गुप्ता से जब मीडिया ने सवाल किया कि ये जो एलिवेटेड रोड का काम इस वक्त चल रहा है, इस काम को पूरा होने में कितना वक्त लगेगा, तो इस सवाल के ऊपर उन्होंने अपने अधिकारियों से मौके पर ही पूछा और ये इशारा किया है कि लगभग एक साल इसमें पूरे काम को पूरा होने में लगेगा और इसको अनुमानतः ये मान के माना जा सकता है कि तकरीबन तेरह से सोलह महीने का वक्त एलिवेटेड रोड के काम को पूरा होने में लग सकता है। और उसके बाद में जो जो अब इस समय अजमेर शहर को ट्रैफिक के अंदर काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, उन दिक्कतों का सामना करना नहीं पड़ेगा।
ये अजमेर के लिए कुछ बहुत इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं जिनको पूरा किया जाना आवश्यक है और उस जनता के लिए बहुत ही लाभदायक रहेंगे। तो एक मैंने पहले एल सी फोर्टी फोर का काम देखा, कल ही वहाँ से अतिक्रमण वगैरह हटे हैं और अब R S R D C उस काम को गति से चालू करेगा। और दूसरा ये एलिवेटेड प्रोजेक्ट देखा है, इसको भी गति देने की आवश्यकता है क्योंकि इस समय थोड़ा ट्रैफिक कम है, तो हमारी कोशिश ये है कि इसमें जितना ज़्यादा ये प्रोजेक्ट स्पीड पकड़ सके उतनी जल्दी कंप्लीट हो सकेगा। तो
मैडम कब तक ये पूरा हो जाएगा एलिवेटेड इसका कुछ
देखिए, अभी इसमें काफ़ी काम बाकी है और लगेगा टाइम थोड़ा अभी।
अंदाजन कितना लगेगा?
अंदाज़न तो साल भर करीब, साल भर।
साल भर में ये ब्रिज तैयार हो जाएगा।
हम्म।
आपका परिचय?
मेरा नाम वीनू गुप्ता है, मैं ए सी एस पी डब्ल्यू डी हूँ।